तो यहाँ पे बच्चों एंटी फ्रीज सॉल्यूशन दिया गया है कि भाई एंटी फ्रीज सॉल्यूशन, तो आप देख पा रहे हैं कि सॉल्यूट जो कि two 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 point six ग्राम दिया गया है और सॉल्वेंट जो कि 200 ग्राम दिया गया है, और सॉल्वेंट क्या है, वाटर है, और सॉल्यूट आपका C two H six O two ethylene glycol दिया गया है, और इन दोनों को जोड़ के आपका सॉल्यूशन तैयार होता है एंटी फ्रीज सॉल्यूशन। ये डिटेल आपको दी गई है और इसी सॉल्यूशन की, इसी सॉल्यूशन की डेंसिटी आपको दी गई 1.072 ग्राम पर एमएल। तो ये आपका सारा हिसाब किताब दिया हुआ है। अब बच्चों यहाँ पे हम molecular weight of ethylene glycol ले लेते हैं C two H six O two, तो ये हो जाएगा twelve into two plus one into six plus sixteen into two, इसको आप जोड़ेंगे तो ये 62 ग्राम पर मोल हो जाएगा। तो mole of ethylene glycol, ethylene glycol इसका वेट आपको कितना दिया गया है, ट्रिपल टू पॉइंट सिक्स और मॉलिक्यूलर वेट 62 दिया गया है, तो ये 3.59 मोल हो जाएगा बच्चों। तो मोलैलिटी क्या होती है, एन बाई डब्ल्यू के जी, ये मोल ऑफ सॉल्यूट, ये weight of solvent in के जी। तो मोल तो आपने 3.59 निकाल लिया है और सॉल्वेंट का वेट 200 ग्राम है, इसको किलोग्राम में बदलना 1000 से भाग कर देंगे तो ये आपका 17.95 पहला आंसर आपका आ गया है बच्चों, मोलैलिटी। इसके बाद प्यारे बच्चों हमें मोलैरिटी निकालना है, तो मोलैरिटी होता है एन बाई वी एल, यानी mole of solute upon volume of solution in litre. अच्छा, तो ऐसा है कि मास ऑफ सॉल्यूशन अगर लेना है तो इसमें सॉल्यूट का मास और प्लस इसमें सॉल्वेंट का मास 200, ये जोड़ देंगे तो ये जो हमारे पास मास आएगा ये 422.6 ग्राम आ जाएगा। Density is equal to mass upon volume, तो volume is equal to mass upon density. Mass आपका 422.6 और डेंसिटी आपकी 1.072, तो वॉल्यूम आपका आ रहा है 394.2 two two M L. Volume आ रहा है 394.22 एम एल। तो बच्चों ये हो जाएगा, लीटर बदलेंगे थाउजेंड से भाग कर देंगे, point three nine four two litre. अब इन्हीं वैल्यूज को, ये जो हमने वैल्यूज निकाली, इन वैल्यूज को हम यहाँ पुट करेंगे। तो मोल ऑफ सॉल्यूट आपका कितना है 3.59, वॉल्यूम इन लीटर आपने कितना निकाल लिया है बाबूजी 0.3942, और इसको जब <coughs> डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 9.11। <coughs> ये दूसरा आंसर है। धन्यवाद।